नमस्कार, न्यूज़ पीआर में आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ श्वेता मिश्रा। एक फरवरी 2022 नए साल का खास दिन है। इस दिन आम बजट आने वाला है। इसके साथ ही एक फरवरी को कई नियमों में बदलाव हो रहा है, जो आपके लिए जानना जरूरी है, क्योंकि इन बदलावों का सीधा संबंध आम लोगों के रोजमर्रा की जिंदगी से जुड़ा होता है। इस बार भी एक फरवरी से बैंकिंग के जुड़े नियमों में बदलाव हो सकता है। इसके अलावा उम्मीद की जा रही है कि अगर रसोई गैस के दाम में भी इजाफा हो सकता है। आइए नज़र डालते हैं एक फरवरी से किन किन नियमों में बदलाव होने जा रहा है। आम ज़रूरत की सबसे महत्वपूर्ण चीज़ रसोई गैस के दाम में एक फरवरी से बदलाव हो सकता है। उम्मीद की जा रही है कि एक फरवरी से इसकी कीमत बढ़ सकती है। दरअसल हर महीने की पहली तारीख को रसोई गैस के नए दाम जारी होते हैं। इस बार भी सरकार ने इसके संकेत दिए थे कि रसोई गैस के दाम में इजाफा हो सकता है। हालांकि पांच राज्यों में होने वाले चुनाव को देखते हुए सरकार बढ़ोतरी नहीं भी कर सकती है। एक फरवरी से बैंक के आईएमपीएस रेट में बदलाव हो रहा है। इस बदलाव के तहत एसबीआई अब दो लाख रुपए तक के आईएमपीएस पर किसी तरह का चार्ज नहीं लेगा। एसबीआई ने कहा है कि अगर कोई ग्राहक इंटरनेट बैंकिंग या मोबाइल बैंकिंग जैसे डिजिटल माध्यम से पाँच लाख रुपए तक का आईएमपीएस करता है तो उसे कोई अतिरिक्त चार्ज नहीं देना होगा। एक फरवरी से देश का सबसे बड़ा सरकारी bank State Bank of India भी अपने नियमों में बदलाव कर रहा है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया अपने ग्राहकों को झटका देने वाला है। बैंक दो लाख से पाँच लाख रुपए के बीच आईएमपीएस ट्रांजैक्शन पर अब बीस रुपए के साथ जीएसटी भी वसूल करेगा। गौरतलब है कि रिजर्व बैंक ने आईएमपीएस के जरिए ट्रांजैक्शन की लिमिट बढ़ाकर दो लाख से पाँच लाख रुपए कर दिया है। ऐसे में अब एसबीआई के कस्टमर भी हर दिन दो लाख के स्थान पर पाँच लाख रुपए का ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। साथ ही नए साल के दूसरे महीने में पंजाब नेशनल बैंक भी नियम बदल रहा है। ईएमआई से जुड़े एक नियम में पीएनबी बदलाव कर रहा है। नए नियम के मुताबिक ईएमआई या कोई दूसरा ट्रांजैक्शन अकाउंट में पर्याप्त बैलेंस न होने पर अगर चेक बाउंस करता है तो बैंक बतौर पेनाल्टी दो सौ पचास रुपये वसूलेगा। अब तक पीएनबी पेनाल्टी के रूप में सौ रुपये वसूलता है। इस खबर में बस इतना ही। ऐसे ही खबर के लिए बने रहें हमारे साथ और देखते रहिए न्यूज़ पीआर। वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें।